अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है Jahangir और आप देख रहे हैं Electrical tricks. तो दोस्तों आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि NO और NC क्या होता है और ये Push button किस काम आते हैं। और ये जो Push button के पीछे लिखा हुआ होता है, आप देख सकते हैं ये लिखा हुआ है NC और किसी Push button के पीछे लिखा हुआ होता है NO। ठीक है, तो ये NO और NC क्या होता है, ये किस काम आता है, आज हमारी वीडियो इसी मुतालिक होने वाली है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। उसकी वजह यह है कि अगर आप इलेक्ट्रिक के स्टूडेंट हैं और आप इलेक्ट्रिक का काम सीख रहे हैं या इलेक्ट्रिक का काम करते हैं, तो जब तक आपको NO और NC की समझ नहीं होती तो आप इलेक्ट्रिक के कभी माहिर नहीं बन सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रही है, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों ये जो NO होता है, हम NO से स्टार्ट करते हैं, उसके बाद हम बात करेंगे NC की। जो NO होता है वो NO क्या होता है, NO का मतलब होता है Normally open. Normally open का मतलब ये होता है, ओपन का मतलब होता है कि अगर एक सर्किट है जिसके ये दो पॉइंट हैं, अगर मैं इसमें यहाँ से लाइन कनेक्ट करता हूँ, एक मैं करंट की वायर देता हूँ और यहाँ से मैं लोड लगा देता हूँ, कोई भी चीज़ मैं यहाँ से लगा देता हूँ, एक मैं मिसाल के तौर पे ये पंखा बना देता हूँ, मैं यहाँ पे एक फ़ैन लगा देता हूँ, तो ये फ़ैन यहाँ पे वर्क नहीं करेगा क्योंकि हमारा करंट यहाँ पे रुक जाएगा और यहाँ से आगे नहीं बढ़ेगा इन दो टर्मिनल से। तो ये कहलाता है ओपन सर्किट। अब इसको आगे बढ़ाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर एक ये यहाँ पे एक लाइन को जो इन दोनों को पॉइंट को मिलाने के लिए एक यहाँ पे ये जो मैंने लाइन बनाई है, इस लाइन का मतलब होता है ये कॉन्टैक्ट होता है जो इस स्विच के और इस तरह के बेशुमार जितने भी स्विच आते हैं उन सब में इस तरह का एक कॉन्टैक्ट होता है। ये कॉन्टैक्ट इस तरीके से इसकी डायग्राम बनाई जाती है, ऊपर से यहाँ से इसको फोर्स मिलती है, ये जो ये बनाया है मैंने, यहाँ से थंब लगता है और इस तरीके से इसको फोर्स जब मिलती है तो ये दोनों आपस में क्लोज हो जाते हैं, क्योंकि उस वक्त इसकी कंडीशन ये हो जाती है, उस वक्त इसकी ये कंडीशन हो जाती है। तो यहाँ से अब अगर मैं यहाँ से लाइन देता हूँ तो वो प्रॉपरली लाइन हमारी यहाँ से हमें आउटपुट मिल जाएगा और हमारी चीज़ एनर्जाइज हो जाएगी। ये एक ओपन सर्किट हो गया और ये एक क्लोज सर्किट हो गया। लेकिन इसमें फ़र्क क्या है, Normally open क्यों इसको कहा जाता है, ये इस तरह क्लोज नहीं होता है जब तक हम इसमें इसको ऊपर से पुश नहीं करेंगे। जब हम इसको पुश करेंगे तो ये क्लोज हो जाएगा। तो यानी कि नॉर्मल कंडीशन इसकी क्या हुई कि जब हम इसको पुश नहीं कर रहे हैं, नॉर्मल हालत में ये हमारा कॉन्टैक्ट ओपन है, तो ये कहलाता है Normally open. और इसी का अपोजिट जो होता है वो होता है Normally close. Normally close की Normally close क्या होता है, इसी का अपोजिट होता है। Normally close को समझने के लिए हम इस Push button को ले लेते हैं।
अमूमन normally close button इसी कलर में आते हैं, रेड कलर के होते हैं और इसके पीछे जब आप देखते हैं तो ये आप देख सकते हैं NC लिखा हुआ है और इसकी जो नंबरिंग लिखी हुई है वो 1 और 2 है। अच्छा, आपने इसको बाहर से कलर से नहीं पहचानना है। वैसे तो ये नॉर्मली जो क्लोज होते हैं रेड कलर में होते हैं और जो NO होते हैं यानी कि Normally open वो ग्रीन कलर में होते हैं। लेकिन हमें नंबरिंग से जानना इसलिए ज़रूरी है कि ये जो इसके पीछे कॉन्टैक्ट है ये मैं निकाल सकता हूँ और यहाँ पर normally close की जगह मैं Normally open का भी इसके पीछे कॉन्टैक्ट लगा सकता हूँ, तो हमारा यही स्विच NC के बजाय NO में तब्दील हो जाएगा। तो हम राशि Normally close की बात कर लेते हैं। तो Normally open में आपने एक डायग्राम देखी थी, अब हम Normally close की बात करते हैं। Normally close ये हमारे कॉन्टैक्ट हैं जिसका नंबर होता है 1 और 2। अच्छा, उसमें जब हमने देखा ये ऊपर वाला हमारा टर्मिनल आपस में जुड़े हुए नहीं थे, लेकिन इसमें क्या होता है ये टर्मिनल हमारे नॉर्मल हालत में ऐसे मिले हुए होते हैं और ये हमारी ऊपर से फोर्स होती है। जब हम ये हमारा Normally close सर्किट है, जब हम इसको ऊपर से यहाँ से फोर्स देते हैं, हम अपना थंब यहाँ से रख के इसको किसी भी फोर्स से हम इसको जब दबाते हैं तो ये हमारा नीचे की तरफ जाता है और ये जो हमने अभी देखे थे कॉन्टैक्ट जो आपस में क्लोज थे, ये उसके बाद इस कंडीशन में हो जाता है। ये जब इस कंडीशन में हो जाएगा, यहाँ से अगर अब मैं लाइन देता हूँ तो यहाँ से लाइन आगे नहीं बढ़ेगी, यहाँ से सर्किट हमारा ब्रेक हो जाएगा। लेकिन इस कंडीशन में ये जब तक इस पर फोर्स नहीं होगी तो ये यहाँ से लाइन आगे बढ़ती रहती है। इसको किस तरीके से इस्तेमाल किया जाता है हम इसको प्रैक्टिकली करके देख लेते हैं। उसके लिए हमें इन स्विचेस का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आइए हम थोड़ा सा इसको प्रैक्टिकली करके देखते हैं। अब मैं क्या करने वाला हूँ कि जो हमारा ये Normally close टर्मिनल है, Normally close जो हमारा स्विच है, मैं यहाँ से एक ये लाइट लगा लेता हूँ। ये एक मीटर भी है, ये हमारा वोल्ट भी बताता है। तो फ़िलहाल मैं समझने के लिए एक इस पर लोड कनेक्ट कर देता हूँ। और जिस तरीके से मैंने ये हमारे NC push button पे लोड कनेक्ट किया है, मैं इसी तरीके से NO push button पे भी एक लोड कनेक्ट करता हूँ। ये इन दोनों स्विचेस पे मैंने लोड लगा दी है। इनके मैं जो आउटपुट से ये जो लाइट हमने लगाई है इसको हम न्यूट्रल डायरेक्ट दे देंगे और इन दोनों वायर को हम यहाँ से फेस दे देंगे, अपनी लाइन दे देंगे। हम relay और टाइमर की वायरिंग जब तक नहीं सीख सकते जब तक हमें NO, NC और कॉमन तीनों के बारे में भरपूर मालूमात ना हो। तो आज इस वीडियो को अगर आप एंड तक देखते हैं तो आप NO, NC, common हर चीज़, हर कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। दोस्तों ये इसकी वायरिंग कंप्लीट हो गई है। अब मैं इसमें सप्लाई दे देता हूँ।
तो आपने देखा जैसे ही मैंने इसमें सप्लाई दी तो हमारा जो ये NC पे लगा हुआ था ये लाइट हमारी ऑन हो गई है। अगर मैं इसको यहाँ से पुश करता हूँ ये हमारा सर्किट अब ओपन हो जाएगा और ये लाइन हमारी यहाँ से ऑफ हो जाएगी। ये 0 0 बता रहे हैं, हो सकता है इसका वोल्ट मीटर ख़राब हो, हमने इस पर तवज्जो नहीं देनी, हमने अपने इन स्विचेस पे तवज्जो देनी है ये किस तरीके से काम कर रहा है। तो जैसा मैंने आपको बताया था नॉर्मल कंडीशन में normally close पॉइंट हमारा इस तरीके से मिला हुआ होगा और सप्लाई यहाँ से आगे फॉरवर्ड होती रहेगी। तो आप देख सकते हैं सेम ये इसी तरीके से काम कर रहा है। और उसके बाद जब अगर हम इस पर यहाँ से फोर्स अप्लाई करेंगे तो ये हमारा ओपन कॉन्टैक्ट हो जाएगा। इसी तरीके से सेम अपोजिट ये काम करता है हमारा NO button. ये नॉर्मल कंडीशन में हमारा, जैसे आपने देखा था, ये नॉर्मल कंडीशन में हमारा ओपन होगा, ये नॉर्मल कंडीशन में हमारा ओपन होगा और जब हम इस पर फोर्स देंगे तो ये हमारा क्लोज टर्मिनल बन जाएगा। तो आप देख सकते हैं ये नॉर्मल कंडीशन में ओपन है और जब मैं इसको पुश करता हूँ इसकी लाइट ऑन हो रही है और ये क्लोज टर्मिनल हो जाता है। सेम अपोजिट इसके ये काम करता है जो कि हम normally close जिसको बोलते हैं। तो दोस्तों बात उम्मीद है कि आपको normally close और normally open हमारे व्यूअर्स आपके समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं कॉमन टर्मिनल की कि कॉमन टर्मिनल क्या होता है। दोस्तों ये एक हमारे में एक relay है और relay किस तरीके से काम करती है इसका हमने एक ऑटोमेटिक चेंज ओवर बनाया था, वो किस तरीके से बनाया जाता है उसकी मुकम्मल वीडियो हमारे चैनल पे मौजूद है। अगर आपने नहीं देखी हो तो वीडियो आप देख लीजिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा, आई बटन में भी आपको इस वीडियो के एंड में मिल जाएगा। तो दोस्तों ये हमारा एक relay है, इस पर डिटेल्ड वीडियो मैंने आपको बता दी है, मिल जाएगी। थोड़ा सा मैं वर्बली फिर भी आपको समझा देता हूँ। तो आप देख सकते हैं कि ये नॉर्मल कंडीशन है। इसकी नॉर्मल कंडीशन वो होती है जब इसकी कॉइल में करंट नहीं जा रहा है, यानी कि जिस तरह अभी इसकी नॉर्मल कंडीशन है जब हम इस पर कोई फोर्स अप्लाई नहीं कर रहे हैं। और इस पर हम फोर्स नहीं अप्लाई करते, इसमें हम 220 वोल्ट की सप्लाई देते हैं तो इसकी relay मैग्नेटिक relay बन जाती है, मैग्नेट बन जाती है और ये टर्मिनल ऊपर से नीचे की तरफ जाता है। तो आप देख सकते हैं ये अभी नॉर्मल कंडीशन में इस तरीके से है। तो नॉर्मली हमारा ये वाला टर्मिनल क्लोज है, ठीक है। और जब हम इसमें फोर्स सप्लाई देंगे तो ये हमारा ऊपर वाला ओपन हो जाएगा और नीचे वाला क्लोज हो जाएगा। तो ये हमारा normally close हो गया और ये वाला हमारा normally open हो गया। जब ये normally close है, ये normally open है, तो ये जो हमारा एक टर्मिनल जो ऊपर और नीचे दोनों जगह जाके हमारा कनेक्ट हो रहा है, एक को ओपन और एक को क्लोज कर रहे हैं, तो ये वाला टर्मिनल हमारा एक्चुअल में ये हमारा कॉमन टर्मिनल हो जाता है। तो ये होता है हमारा कॉमन टर्मिनल। इसी तरीके से अगर हम इन स्विचेस में बात कर लेते हैं तो ये हमारा NC हो गया, ये हमारा NO हो गया। लेकिन इन दोनों को जो मैंने सप्लाई दी हुई है वो ये सप्लाई इन दो वायर्स से जा रही है। तो ये दो वायर आपस में जाके फेस से कनेक्ट हुई हुई हैं। तो इस वक्त हमारा ये दोनों टर्मिनल अगर मैं आपस में इनको ज्वाइन कर देता हूँ, ये हमारा हो जाता है कॉमन, ये हमारा हो जाता है NC और ये हमारा हो जाता है NO। तो इसको हम कॉन्टेक्टर में भी यूज़ करते हैं और कॉन्टेक्टर में इसको किस तरीके से यूज़ किया जाता है इन स्विच को मैं आपको वो भी करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये हमारे पास एक कॉन्टेक्टर है, ये 220 वोल्ट का कॉन्टेक्टर है, यानी कि 220 वोल्ट पे ये सप्लाई करता है, सप्लाई लेता है और 220 वोल्ट पे ये ऑपरेट करता है। कॉन्टेक्टर किस तरीके से काम करता है, कहाँ इस्तेमाल किया जाता है, क्या इसके फंक्शंस होते हैं, इस पर हमने एक डिटेल्ड वीडियो बनाए रखी है, आप चैनल पे देख सकते हैं। वर्बली मैं इसमें भी आपको बता देता हूँ। ये जो आप नीचे देख रहे हैं, ये तीन टर्मिनल जो आप इसके नीचे देख रहे हैं, ये इसके मेन कॉन्टैक्ट हैं और इसका ये ऊपर से आउटपुट होता है या ऊपर से आप इनपुट दे दें तो नीचे से आउटपुट ले सकते हैं। ये जो ऊपर आप देख रहे हैं ये इसके ऑक्सिलरी कॉन्टैक्ट होते हैं, जिस पे आपने अभी जो आपने समझा है NO और NC क्या होते हैं, ये वही कॉन्टैक्ट होते हैं और आप इस पर नंबरिंग भी देख सकते हैं। ये हमारा NO contact है और ये हमारा NC contact है। इसी तरीके से अगर आप नीचे देखते हैं, ये हमारा NO और ये हमारा NC contact है। तो जब हम इसको सप्लाई देंगे तो NO हमारा NC और NC हमारा NO हो जाएगा। अच्छा, इसी तरीके से जो ये आप देख रहे हैं A1 और नीचे आप देख रहे हैं A2, ये इसके कॉइल के कॉन्टैक्ट होते हैं। जब हम इसमें 220 वोल्ट देंगे तो ये हमारा मैग्नेटिक कॉन्टैक्टर वर्क करेगा और ये NC को NO भी कर देगा, NO को NC कर देगा और इन तीन टर्मिनल को ये आपस में क्लोज कर देगा जो इसके मेन कॉन्टैक्ट हैं। तो मैं इसमें सप्लाई देता हूँ और मैं इसमें सप्लाई देता हूँ एक NO switch के थ्रू फिलहाल, और देखते हैं ये किस तरीके से हमारा काम करता है। दोस्तों मैंने इसकी कॉइल को सप्लाई दे दी है, न्यूट्रल मैंने डायरेक्टली दे दी है इसको और फेज़ मैंने इस स्विच के आउटपुट से दे दी है। तो इस कंडीशन में ये Normally open स्विच लगा हुआ है। जब मैं इसको प्रेस करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये हमारा कॉन्टैक्टर वर्क कर रहा है। जब ये हमारा कॉन्टैक्टर वर्क करेगा तो हमारे मेन टर्मिनल भी क्लोज हो जाएंगे, ये NO हो जाएगा जो NC था, ये NC हो जाएगा जो NO था। तो इस तरीके से ये हमारा स्विच और कॉन्टैक्टर वर्क करता है। अब इसमें प्रॉब्लम क्या आती है, जब मैं इसको पुश करता हूँ ये क्लोज हो जाता है, लेकिन जब मैं इसको छोड़ता हूँ ये हमारा होल्ड नहीं होता, ये हमारा वापस ओपन हो जाता है। अगर हम चाहते हैं कि मैं इसको एक दफ़ा पुश करूँ और ये क्लोज हो जाए और उसके बाद जब मैं अपना दूसरा बटन पुश करूँ तो ये हमारा ओपन हो जाए। इस पर हम जल्द वीडियो बनाने वाले हैं कि इसकी होल्डिंग किस तरीके से करी जाती है। तो अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को काइंडली सब्सक्राइब कर दीजिएगा। उम्मीद है आपको NO और NC अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर आपका फिर भी कोई सवाल रह गया हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।